Hello friends, welcome to Exam Orbit. तो इस वीडियो में हम लोग एनटीपीसी एग्जाम का एनालिसिस करेंगे। 28 दिसंबर का पहले शिफ्ट में जो क्वेश्चन पूछा गया था जीएस सेक्शन से, वहाँ से हमको 32 से 34 क्वेश्चन मिल चुके हैं। जीएस सेक्शन से 40 क्वेश्चन पूछ रहा है, उसमें से 32 से 34 हमको मिल चुके हैं। तो चलिए सारे क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। एक क्वेश्चन पूछा था थीम से, विश्व पर्यावरण दिवस 2020 का थीम पूछा था, यानी विषय टाइम फॉर नेचर। इसका सही उत्तर होगा 5 जून को हर साल ये दिवस मनाया जाता है, ये भी ध्यान में रखिए। और यहाँ पे पर्यावरण का बात चल गया है क्योंकि 2020 में कोरोना वायरस महामारी के कारण जो है लॉकडाउन था, तो अदर वर्षों के कंपैरिजन में 2020 में काफ़ी कम प्रदूषण हुआ है, तो इसके कारण जो है पर्यावरण बहुत हद तक शुद्ध हुआ था। अभी फिर से सब लॉकडाउन ख़त्म हो गया तो फिर से वही बात हो गई है, लेकिन पर्यावरण जो है काफ़ी चर्चा में आ गया था, इसलिए इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछ लिया था। अब यहाँ पे कुछ और फैक्ट्स भी आपको ध्यान में रखना है, जैसे कि 2019 में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण परिवर्तन सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया था। इसे कॉप 25 भी बोलेंगे क्योंकि ये 25वां संस्करण था इस सम्मेलन का। मैड्रिड में इसका आयोजन किया गया था। मैड्रिड स्पेन की कैपिटल है। वैसे इसका आयोजन चिली में किया जाना था, उसे स्थगित कर दिया गया और इसका आयोजन किया गया मैड्रिड में 2 से 13 दिसंबर 2019 को। और अगला संस्करण यानी कॉप 26 का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? ग्लासगो में किया जाएगा, जो कि स्कॉटलैंड में है, और स्कॉटलैंड जो है यूनाइटेड किंगडम का ही हिस्सा है। 1 से 12 नवंबर 2021 को इसका आयोजन किया जाएगा। एक क्वेश्चन पूछ लिया था अधिनियम से रिलेटेड, ये भी पर्यावरण से ही संबंधित था। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ था? तो 1986 में। ठीक है, अब यहाँ से भी कुछ फैक्ट्स हैं। जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम पारित हुआ था 1974 में। वायु प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम पारित हुआ था 1981 में। इंडस्ट्रीज डेवलपमेंट एंड रेगुलेशन अधिनियम पारित हुआ था 1951 में। वन संरक्षण अधिनियम ये पारित हुआ था 1980 में। वहीं वन्य जीव संरक्षण अधिनियम पारित हुआ था 1972 में। जैव विविधता अधिनियम पारित हुआ था 2002 में। आप में से बहुत सारे लोग जो है एग्जाम देकर आए हुए हैं, तो आप सभी ने कितना अटेम्प्ट किया है नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। एक क्वेश्चन था, दांडी किस जिले में है? क्योंकि महात्मा गांधी ने दांडी यात्रा की थी, इसे नमक आंदोलन या फिर नमक सत्याग्रह भी कहा जाता है, तो इसलिए पूछा हुआ था कि दांडी किस जिले में है, तो ये गुजरात के नवसारी जिले में है। ठीक है, महात्मा गांधी ने दांडी मार्च जो है ये 12 मार्च 1930 में गुजरात के अहमदाबाद के पास स्थित साबरमती आश्रम से शुरू किया था और ये ख़त्म हुआ दांडी में जाकर 6 अप्रैल 1930 को। कुल 24 दिन लगे थे वहाँ पर जाने में, पैदल ही सभी लोग यात्रा किए थे महात्मा गांधी के साथ, और ये लगभग तीन सौ अंठावन किलोमीटर दूरी पर स्थित है।
वीटो का पावर निम्न में से किसके पास नहीं है? इस तरह का एक क्वेश्चन पूछा था कि वीटो का पावर विश्व के पांच देशों के पास है, तो पूछा हुआ था कि निम्न में से कौन सा देश नहीं है। अब उसमें कौन सा देश दिया हुआ था ये तो नहीं पता है, लेकिन ध्यान रखिए जो पांच देश हैं जिनके पास वीटो का पावर है वे हैं अमेरिका, रूस, चीन, ब्रिटेन और फ्रांस। ये सारे के सारे संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य हैं, ठीक है, अस्थायी सदस्य हैं। और अस्थायी सदस्य जो होते हैं वो पंद्रह होते हैं, उनका कार्यकाल दो साल का होता है। तो ध्यान रखिए भारत हाल ही में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का 2021-22 के लिए अस्थायी सदस्य चुना गया है। कुडनकुलम परमाणु संयंत्र ऊर्जा संयंत्र कहाँ पर स्थित है? तो ये पूछा हुआ था। तो कुडनकुलम परमाणु संयंत्र जो है, ऊर्जा संयंत्र, ये तमिलनाडु में है। भारत में और भी परमाणु ऊर्जा संयंत्र हैं, उसे भी आपको ध्यान में रखना है, हो सकता है कि आने वाले दिनों में यहाँ से भी पूछा जाए। तो तारापुर परमाणु ऊर्जा संयंत्र महाराष्ट्र में है, कैगा परमाणु संयंत्र कर्नाटक में है, नरौरा परमाणु संयंत्र उत्तर प्रदेश में है, काकरापार परमाणु संयंत्र ये गुजरात में है। भारत के सबसे युवा राष्ट्रपति कौन है? तो ये भी एक क्वेश्चन पूछा हुआ था, एक लड़के ने शेयर किया है, नीलम संजीव रेड्डी। ये भारत के सबसे युवा राष्ट्रपति थे जो कि चौंसठ साल की आयु में ही भारत के राष्ट्रपति बन गए थे और ये छठे प्रेसिडेंट थे जो कि 1977 से उन्नीस सौ बेरासी तक ये पद पर रहे थे। अब यहाँ पे ये भी ध्यान रखिए कि भारत के सबसे युवा प्रधानमंत्री कौन थे? राजीव गांधी थे। 40 साल की आयु में वे भारत के पीएम बन गए थे। छठे पीएम थे, इनका टर्म था उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ नवासी। स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, ये नारा किसने दिया था? तो नारा से संबंधित एक क्वेश्चन पूछा हुआ है, स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, तो ये नारा दिए थे बाल गंगाधर तिलक। ठीक है, बहुत सारे नारे हैं, जैसे कि दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? तो सुभाष चंद्र बोस ने। करो या मरो का नारा किसने दिया था? महात्मा गांधी ने। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये नारा सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। इस तरह के और भी इंपॉर्टेंट नारे हैं, एक बार देख लीजिएगा आप सभी लोग। वंदे भारत एक्सप्रेस से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया है कि ये ट्रेन जो है किन दो स्थानों के बीच चलाई जाती है। तो नई दिल्ली से वाराणसी के बीच में ये ट्रेन चलती है। पहले इसका नाम हुआ करता था ट्रेन 18, लेकिन अब इसका नाम बदलकर कर दिया गया है वंदे भारत एक्सप्रेस। ये भारत की सबसे तेज चलने वाली ट्रेन है, इसकी गति है 180 किलोमीटर प्रति घंटा। और इसका निर्माण, निर्माण और डिजाइन किसने किया है? डिजाइन और निर्माण इंटीग्रल कोच फैक्ट्री ने, जो कि चेन्नई में स्थित है। बुलंद दरवाज़ा कहाँ पर है? ये इतिहास से एक क्वेश्चन बनता है। तो बुलंद दरवाज़ा के निर्माण अकबर ने करवाया था 1602 ईस्वी में। ये उत्तर प्रदेश के फतेहपुर सीकरी में स्थित है। तो इसी तरह के और भी चीज़ें आप देख लीजिए कि बुलंद दरवाज़ा कहाँ पर है, इसी तरह से जो भी प्रसिद्ध विरासत स्थलें हैं वो कहाँ पर हैं, तो एक बार देख लीजिए, और उसका निर्माण किसने करवाया था।
और यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछ लिया था कि पदार्थ का एसआई मात्रक से रिलेटेड, अब क्वेश्चन का बनावट किस तरह था वो तो एग्जैक्ट नहीं मालूम है, लेकिन ये ज़रूर पूछा गया था कि पदार्थ का एसआई मात्रक क्या होता है। तो मोल होता है और एम ओ एल से इसे सूचित किया जाता है। वैसे स्पेलिंग होता है एम ओ एल ई, ठीक है। ये भी ध्यान रखिए, ताप का एसआई मात्रक केल्विन होता है, विद्युत धारा का एसआई मात्रक एम्पियर होता है, ज्योति तीव्रता का एसआई मात्रक कैंडेला होता है। ब्रेन ऑफ कंप्यूटर यानी कंप्यूटर का मस्तिष्क किसे कहा जाता है? तो ये तो हजारों बार पूछा गया है पिछले प्रीवियस एग्जाम्स में। तो सीपीयू होता है brain of computer, central processing unit को कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है। एमआईसीआर में सी का मतलब क्या है, यानी आपसे आपको अगर फुल फॉर्म ध्यान में होगा, कंप्यूटर के बहुत सारे ऐसे वर्ड हैं जिनका फुल फॉर्म होता है, तो फुल फॉर्म एक बार अच्छे से आप सभी लोग देख लीजिए, क्योंकि पूछा हुआ था कि एमआईसीआर में सी का क्या मतलब है। तो सी का मतलब होता है करेक्टर, और एमआईसीआर का एमआईसीआर का फुल फॉर्म होता है मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रीडर, ठीक है। ये एक इनपुट डिवाइस होता है। तीसरा खेलो इंडिया यूथ गेम्स कहाँ हुआ था? कई बार मैंने आप सभी को पढ़ाया है डेली करंट अफेयर में, और लगभग चार पाँच दिन पहले या एक हफ्ता पहले ही मैंने आप सभी को बताया था कि तीसरा खेलो इंडिया गुवाहाटी में आयोजित किया गया था इसी साल फरवरी में, और चौथा खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन किया जाएगा अगले साल हरियाणा में, ठीक है। इस खेल की शुरुआत 2018 में की गई थी खेलो इंडिया स्कूल गेम्स के नाम से। 2018 में ही बाद में इसका नाम बदल कर रखा गया खेलो इंडिया यूथ गेम्स, ठीक है। गुवाहाटी में जो आयोजित किया गया था इसमें सबसे अधिक पदक महाराष्ट्र ने जीता, उसे भी रट जाइए, दो सौ छप्पन पदक महाराष्ट्र ने जीता और वो पहले स्थान पर रहा, ठीक है। दूसरा खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन 2019 में किया गया था पुणे में। तो मैक्सिमम 2019 के करंट अफेयर दोस्तों पूछे जा रहे हैं, 2020 के बहुत ही कम करंट अफेयर देखने को मिले हैं, 2019 से ज़्यादातर करंट अफेयर पूछे जा रहे हैं। कुछ दिन पहले ही जो रेलवे एनटीपीसी का एक और एग्जाम हुआ था उसमें भी 2019 से ही क्वेश्चन पूछा गया था। 2019 का एक करंट अफेयर का Master PDF हमने बनाया है, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, आप चाहें तो वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। चौथा खेलो इंडिया यूथ गेम्स हरियाणा में किया जाएगा 2021 में, और प्रथम खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का भी आयोजन इसी साल किया गया है 2020 में। कहाँ पर? भुवनेश्वर में, ओडिशा की कैपिटल भुवनेश्वर में कलिंगा यूनिवर्सिटी में इसका आयोजन किया गया था। एक क्वेश्चन था, लोकसभा में अधिकतम सीटों की संख्या कितनी हो सकती है? तो बहुत बार मैंने आप सभी को अच्छे से एक्सप्लेन करके बताया है कि लोकसभा में मैक्सिमम सीटें हो सकती है पाँच सौ बावन।
वर्तमान में सीटें हैं 545। इन 545 सीटों में से दो सीटों पर राष्ट्रपति एंग्लो इंडियन से मनोनीत करता है, बचे 543। इन 543 में से 13 सीट पर केंद्र शासित प्रदेश से और 530 सीट पर राज्यों से चुनकर आते हैं। तो बात चल गई ये लोकसभा का। अब जानिए राज्यसभा का। राज्यसभा में मैक्सिमम सीट हो सकता है 250। वर्तमान में राज्यसभा में सीटों की संख्या है 245 और इन 245 में से राष्ट्रपति अलग अलग क्षेत्रों से मनोनीत करता है 12 सीटों पर और बचे 233 सीट, तो 233 सीटों पर राज्यों से चुनकर आते हैं, राज्यों से आते हैं। रजत रंगिनी के लेखक कौन है? इनके लेखक का नाम पूछा था। ये भी क्वेश्चन जो है बार बार रिपीट हुआ है। कल्हण इसके लेखक हैं। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है कि रजत रंगिनी जो पुस्तक है उसका संबंध किससे है? तो कश्मीर के इतिहास से इसका संबंध है। कश्मीर के इतिहास के बारे में प्रकाश डाला गया है इस पुस्तक में। चचनामा के लेखक अली अहमद हैं। अष्टाध्यायी के लेखक पाणिनि हैं। अर्थशास्त्र के लेखक चाणक्य हैं। इन्हें कौटिल्य और विष्णुगुप्त भी कहा जाता है। एक क्वेश्चन पूछा हुआ था पानीपत युद्ध से रिलेटेड, पानीपत का दूसरा युद्ध कब हुआ था? तो ये हुआ था 1556 में अकबर और हेमू के बीच में। हो सकता है कि पानीपत का प्रथम युद्ध या फिर पानीपत का तृतीय युद्ध भी पूछ ले, तो उसे भी आपको ध्यान में रखना है। प्रथम युद्ध हुआ था 1526 में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में। वहीं पानीपत का प्रथम युद्ध, ये तृतीय युद्ध होगा, गलती से प्रथम हो गया है, तृतीय युद्ध हुआ था 1761 में अहमद शाह अब्दाली और मराठा सेनापति सदाशिव राव भाव के बीच में। ठीक है, एक क्वेश्चन था सबसे लंबी तटीय रेखा वाला राज्य के बारे में। कई बार करंट अफेयर के साथ साथ मैं आप लोगों को मैप दिखाता हूँ राज्यों का, उसमें मैंने बताया था गुजरात जो है ये सबसे लंबी तटीय रेखा वाला राज्य है। अब इस तरह के और भी क्वेश्चन बन सकते हैं, जैसे कि भारत के कितने राज्य जो हैं वो अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा से लगते हैं, वो भी एक बार आप देख लीजिए। और भारत सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किससे शेयर करता है? तो बांग्लादेश से शेयर करता है। और बांग्लादेश से तीनों ओर से घिरा हुआ एकमात्र राज्य त्रिपुरा है, इसीलिए उसे त्रिपुरा कहा जाता है, तीनों ओर से घिरा हुआ है इसलिए ध्यान रखिए। पचपनवां ज्ञानपीठ अवार्ड किसे मिला था? 2019 में ये पुरस्कार प्रदान किया गया था, साहित्य के क्षेत्र में ये पुरस्कार दिया जाता है। तो अक्किथम अच्युथम नंबूथिरी को दिया गया था, ये मलयालम कवि हैं। ठीक है, ज्ञानपीठ पुरस्कार के तहत जो है तेरह लाख रुपए की इनामी राशि दी जाती है 2019 से। उसके पहले ये पुरस्कार राशि 11 लाख था। एक क्वेश्चन था, भोपाल गैस त्रासदी कब हुई थी? तो ये 2 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को हुआ था। मिथाइल आइसोसाइनेट गैस के रिसाव के कारण जो है ये त्रासदी हुई थी भोपाल में।
बहुत बार पूछा गया ये भी। हलवा क्वेश्चन था, बहुत ही आसान क्वेश्चन पूछे गए थे। हो सकता है कि आने वाले समय में कठिन कर दे, लेकिन 28 दिसंबर को पहले शिफ्ट में बहुत ही आसान क्वेश्चन पूछे गए थे, बहुत आसान। भारतीय संविधान में अनुच्छेद 32 में किसका उल्लेख मिलता है? तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार के बारे में उल्लेख किया गया है अनुच्छेद 32 में, और यह मौलिक अधिकार के अंतर्गत आता है। रेलवे बोर्ड के प्रथम सीईओ, देखिए कैसे कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन है। रेलवे बोर्ड के वर्तमान में चेयरमैन है विनोद कुमार यादव यानी वीके यादव, और इसी के साथ साथ सीईओ पद भी सृजित किया है सरकार ने। तो इसके प्रथम सीईओ वीके यादव ही हैं। तो इस तरह के कंफ्यूज करने वाले क्वेश्चन है। ऑप्शन में तो दिया होगा इनका नाम, तो बहुत सारे लोगों को लगता होगा ये तो चेयरमैन है, सीईओ थोड़े ही हैं। तो ये सीईओ और चेयरमैन दोनों हैं रेलवे बोर्ड के वर्तमान समय में। श्रीलंका को कब आज़ादी मिली थी? तो भारत के जो पड़ोसी देश हैं उन्हें कब आज़ादी मिली, एक बार देख लीजिए आप सभी लोग, 4 फरवरी 1948 को। वहीं बांग्लादेश आज़ाद हुआ था 26 मार्च 1971 को। पाकिस्तान तो भारत के साथ ही आज़ाद हुआ था, लेकिन पाकिस्तान में स्वतंत्रता दिवस 14 अगस्त को मनाया जाता है और भारत में 15 अगस्त को। गांधी जी के गुरु कौन थे, उनका नाम पूछा था, गोपाल कृष्ण गोखले। माइक्रोसॉफ्ट के वर्तमान सीईओ कौन है? क्योंकि ये भारतीय मूल के हैं, हो सकता है इसलिए क्वेश्चन पूछा गया था, सत्या नडेला है। और भी भारतीय मूल के जो मल्टीनेशनल कंपनी के सीईओ हैं उसे भी ध्यान में रखना है। गूगल के सीईओ हैं सुंदर पिचाई और मास्टर कार्ड के सीईओ हैं अजयपाल सिंह बंगा। वैसे अजयपाल सिंह बंगा जो है जनवरी में ये पद से हट जाएंगे और इनकी जगह पर मास्टर कार्ड का कोई और सीईओ बनेगा, लेकिन वर्तमान में यही है। नींबू के रस का पीएच मान कितना होता है? तो पीएच मान से रिलेटेड और भी चीज़ें देख लीजिए, जैसे कि मानव मूत्र का पीएच मान कितना होता है, खून का ब्लड का पीएच मान कितना होता है, सिरके का पीएच मान कितना होता है, ये सभी एक बार आप सभी लोग देख लीजिए। भारत में नियमित जनगणना कब से शुरू हुई थी? तो यह 1881 से नियमित जनगणना शुरू हुई थी, ध्यान रखिए। वैसे भारत में जनगणना की स्टार्ट हुई थी 1872 में, लेकिन नियमित जनगणना शुरू हुई 1881 में। 2011 तक भारत की जनगणना जो है 15 बार हो चुकी है। 1872 में ब्रिटिश वायसराय लॉर्ड मेयो के अधीन जो है पहली बार जनगणना कराया गया था। सेरीकल्चर या फिर पीसी कल्चर से एक प्रश्न था, जैसे कि हम लोग पढ़ते हैं कि इसका अध्ययन क्या कहलाता है, उसका अध्ययन क्या कहलाता है, तो इसी से एक क्वेश्चन था। अगर सेरीकल्चर के बारे में पूछा था तो रेशम कीट का अध्ययन को सेरीकल्चर कहा जाता है। वहीं मत्स्य पालन का अध्ययन जो है पीसी कल्चर कहलाता है। भारतीय संविधान के अनुसूचित 8 में भाषाओं की संख्या कितनी है? तो ये एक क्वेश्चन था। ये सारे के सारे जो हैं मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है। हो सकता है कि इसमें कोई ऐसा प्रश्न हो जो नहीं पूछा गया हो और बच्चों ने मिस्टेक से बताया हो, तो मैं ये कंफर्म नहीं बोल सकता हूँ, लेकिन मुझे जहाँ तक उम्मीद है कि यही क्वेश्चन पूछे गए थे जो बच्चों ने शेयर किया है। तो 22 भाषाएं हैं।
अनुसूची आठ में। तो ध्यान रखिए, किस अनुसूची में भारतीय भाषाओं का जिक्र किया गया है? अनुसूची आठ में। प्लासी का युद्ध कब हुआ था? तो एक बच्चे ने बताया कि यह भी एक क्वेश्चन पूछा हुआ था, सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था ये, सिराजुद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव के बीच में। सतलुज नदी किस दर्रे से होकर गुजरती है? देखिए, मैं क्वेश्चन का आंसर बताने नहीं आया हूँ, बस क्वेश्चन बता रहा हूँ आप सभी को कि आप सभी लोग जो है अगर आने वाले समय में एग्जाम्स है आप सभी का, तो आप इससे रिलेट करके जो है अच्छे से पढ़ पाएँ, जो भी आपके हाथ में कुछ दिन बचे हुए हैं। बाकी और कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उसी के आसपास की चीज़ें आप पढ़ाई करिए, क्योंकि अक्सर देखने को मिलता है कि उसी के आसपास की चीज़ें ही पूछी जाती है। बारालाचा दर्रा से होकर गुजरता है सतलुज नदी। बारालाचा दर्रा यानी पास जो है, ये पास हिमाचल प्रदेश में है। बाकू किस देश की राजधानी है? एक बच्चे ने बताया है कि ये क्वेश्चन था, अजरबैजान की वैसे ये राजधानी है। बैंकों के मुख्यालय या फिर विलय से संबंधित क्वेश्चन पूछा हुआ था, शायद विलय से संबंधित ही क्वेश्चन था। जैसे कि भारत में जो सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक हैं, बहुत सारे बैंकों का विलय किया गया है, उसे एकदम रट जाइए आप सभी लोग, जरूर पूछा जाएगा, देख लेना। वैसे भारत में विलय कर दिया गया है तो अब कुल बैंकों की बैंकों की संख्या हो गई है बारह। तो किस बैंक का विलय किसमें हुआ है अच्छे से देख लीजिए एक बार। पत्तियों में छिद्र को क्या कहा जाता है? तो एस्टोमेटा कहा जाता है। वैसे साइंस सेक्शन से क्वेश्चन बहुत कम पूछे गए थे और उसी तरह करेंट अफेयर 2020 से भी प्रश्न बहुत कम आए थे, 2019 से ज़्यादातर आए थे। तो 2019 का करेंट अफेयर अगर आप रिवीजन करना चाहते हैं तो PDF को जरूर पढ़िएगा, हमने भी तैयार किया है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, तो आप वहां से देख सकते हैं। बिहार के राज्यपाल कौन है? एक बच्चे ने बताया है, शायद ये पूछा हुआ था कि नहीं पूछा हुआ था, इस पर हमको शक भी है, तो एक बार देख लीजिए। बिहार के राज्यपाल वैसे वर्तमान में फागू चौहान है। तो दोस्तों वीडियो को शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, पसंद आए तो कमेंट करिए, और अगर आपने एग्जाम्स दिया है तो कितना आपने अटेम्प्ट किया है कमेंट करके ज़रूर बताइए।